Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन मैथ का चैप्टर सिक्स ए का थर्ड का सेकेंड क्वेश्चन। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने थर्ड का फ़र्स्ट क्वेश्चन पूरा कंप्लीट देखा था। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और वीडियो को पूरा देखिए, शुरू से लास्ट तक एक एक बात को ध्यान से सुनिए, तभी सारी बातें समझ में आएँगी। तो हम लोग देखते हैं, ये थर्ड का फ़र्स्ट क्वेश्चन हमने बताया था, हल करना, उत्तर की जांच करना। तो सेकंड क्वेश्चन में दिया हुआ है x plus three upon seven minus two x minus five upon three, three x minus five upon five equal करके दिया है माइनस ट्वेंटी फाइव। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। हमने आप लोगों को बताया था कि जब भी संख्या बटे में दिए होंगे तो उनको क्या करेंगे, लॉसल एक सॉल्व कर लेंगे, फिर बाद में ट्रांसफर करके चर वालों को एक तरफ, अचर वालों को एक तरफ करेंगे। तो पहले लॉसल लेते हैं। देखिए इधर का लॉस इधर लेंगे लेफ्ट साइड का, और राइट वाले का राइट के तरफ लेंगे, बीच में बराबर रहने देंगे। सात और तीन का हम लोग लॉस लेंगे तो इक्कीस होगा। अब देखिए सात से जब इक्कीस में भाग करेंगे तो तीन बार में कट जाएगा, और जो तीन आएगा उसी का इस ऊपर वाले में गुणा होता है, तो ब्रैकेट लगा के ऊपर वाला लिखेंगे। तीन का इस दोनों में गुणा करना है। गुणा आप लोग ये कैसे लिखेंगे ब्रैकेट में, कैसे गुणा करना है, ये आप लोग चैप्टर एट में जाके वीडियो देख के पढ़ सकते हैं। चैप्टर एट हमने पढ़ा दिया हुआ है पूरा डिटेल में। यहाँ माइनस लिखेंगे, तीन से इक्कीस में भाग करेंगे तो सात बार में कटेगा, और जो सात आएगा उसका गुणा होगा इस ऊपर वाले में, तो ऐसे लिख लेंगे। यहाँ बराबर का साइन लगाएंगे, इधर भी लॉस लेना है। तो देखिए इस संख्या के नीचे एक होता है, तो चाहे एक लिखें या न लिखें, पांच और नीचे वाले संख्या एक का लॉस लेंगे तो पांच ही होगा। पांच से पांच में भाग करेंगे तो एक बार में जाएगा, और जो एक आएगा इसी का गुणा होता है इस ऊपर वाले में। यहाँ माइनस है तो माइनस लिखेंगे। और हमने बताया था जब एक ही संख्या और नीचे एक हो या कुछ ना हो तो उसका डायरेक्ट इसमें गुणा कर लेते हैं। तो 25 का पांच में गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा 125। अब देखिए और थोड़ा सा यहाँ सॉल्व करेंगे, यहाँ गुणा कर लेना है, गुणा में है तो हमने ये भी बताया था नीचे संख्या समान होंगे अगर दोनों तरफ पूरे के नीचे तो काट देंगे। तो देखिए यहाँ कटने वाला नहीं है, तो ऊपर देखिए गुणा करेंगे। अब गुणा कैसे करते हैं, इसका इस दोनों में गुणा होता है। गुणा आप लोग चैप्टर आठ का वीडियो जाके दे, देख सकते हैं। तो गुणा जब करेंगे तो हो जाएगा तीन एक्स प्लस नौ, और यहाँ जब गुणा करेंगे तो माइनस चौदह एक्स और प्लस पैंतीस ऊपर गुणा हो गया, और नीचे जो है वही लिखेंगे इक्कीस, यहाँ बराबर लिखेंगे। एक का देखिए इसमें गुणा होगा तो यही रहेगा थ्री एक्स माइनस फाइव, और यहाँ है माइनस एक सौ पच्चीस और बटे पाँच। अब देखिए यहाँ अगर जोड़ने घटाने वाला होगा इसमें तो जोड़ घटा लेंगे, वहां भी तो थोड़ा सा छोटा हो जाएगा क्वेश्चन। देखिए थ्री एक्स और चौदह एक्स दोनों एक में एक जैसा है, एक जैसे जब रहते हैं, जब आप लोग ये क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं कैसे जोड़ते घटाते हैं, जोड़ना घटाना भी हमने चैप्टर एट में बताया हुआ है। तो देखिए चौदह एक्स में से तीन एक्स जब घटाएंगे तो माइनस लगाएंगे, क्योंकि इस दोनों में चिन्ह बड़ा है, ये चौदह और तीन में चौदह बड़ा होता है तो उसी का चिन्ह लगाएंगे जो बड़ा होता है घटाने में। तो हो जाएगा ग्यारह एक्स माइनस में, और ये दोनों प्लस में है तो इसको जोड़ लेंगे तो हो जाएगा पैंतीस और नौ को जोड़ेंगे तो चौवालीस और बटे इक्कीस बराबर। इधर भी देखिए थ्री एक्स, क्योंकि और कोई एक्स वाला है नहीं तो उसको जोड़ घटा नहीं पाएंगे, ये दोनों अचर वाले एक में जोड़ सकते हैं, दोनों संख्या माइनस में है तो माइनस लगा के जोड़ेंगे, 125 में पाँच जोड़ेंगे तो 130 हो जाएगा और बटे पाँच। अब देखिए हमने आप लोगों को बताया था नीचे कटने वाला होगा तो काटेंगे, तो कटने वाला है नहीं, तो अब ऐसे जब क्वेश्चन हो गया तो क्या करते हैं उसको ध्यान देना है। अभी हम लोग यहाँ से पक्षांतर नहीं कर सकते हैं, अगर नीचे संख्या है तो पक्षांतर नहीं कर पाएंगे पूरे के नीचे, तो हम लोग क्या करेंगे, इनको पहले नीचे वाले को अब हटाना होगा, पूरे के नीचे जब हो गए तो इनको हटाना होगा। अब कैसे हटाते हैं, यहाँ से देखिए क्रॉस गुणा होता है, क्रॉस गुणा मीन्स इस नीचे वाले का इस ऊपर वाले में गुणा करके यहाँ लिखेंगे और इस नीचे वाले का इस ऊपर वाले में गुणा करके यहाँ लिखेंगे। देखिए कैसे ये आएगा इधर, देखिए हमने बताया था कि ये नीचे जो संख्या होता है भाग में है, इधर आएगा तो गुणा करेगा और ये भी भाग में है, उधर जाएगा तो गुणा करेगा, बस यही कर देना है। तो पांच जब इधर आएगा तो गुणा करेगा किसमें, माइनस ग्यारह एक्स और प्लस चौवालीस दोनों में। जब एक से ज्यादा संख्या में ये गुणा करे तो ब्रैकेट लगा के लिखते हैं, यहाँ कोई चिन्ह नहीं लगाएंगे तो गुणा है। ये सब चैप्टर एट में हमने बताया हुआ है।
अब ये 21 इधर आएगा, इधर भाग में था इधर आएगा, ऊपर वाले में गुणा करेगा थ्री एक्स माइनस एक सौ तीस में। अब गुणा कैसे करते हैं उसको भी देख लेते हैं। हमने नीचे का ये खत्म किया, क्या किए, इस नीचे वाले का इस ऊपर वाले में गुणा करेंगे, यहाँ लिखेंगे, इस नीचे वाले का उधर ऊपर में गुणा करेंगे। गुणा जब देखिए करेंगे इसका इसमें तो हो जाएगा माइनस पचपन एक्स, इसका जब इसमें गुणा करेंगे तो 220 होगा। और अब इधर देखिए इसका इसमें जब गुणा करेंगे तो तिरसठ एक्स और माइनस इसका इसमें जब गुणा करेंगे तो इतना हो जाएगा। अब देखिए पहले के जैसे क्वेश्चन हो गया है, जब केवल नीचे कोई संख्या नहीं है तो अब इसको पक्षांतर करेंगे। हमने बताया था चर को बाएं तरफ लिखते हैं और अचर संख्याओं को दाएं तरफ लिखते हैं, तो वही यहां से करना होगा। तो यहां देखिए माइनस पचपन एक्स पहले से है और ये एक्स वाला जब बराबर के इधर लाएंगे, इधर देखिए प्लस में है, बराबर के इधर करेंगे तो माइनस में होगा। और ये देखिए पहले से है, ये वाला आचर हम इधर करेंगे बराबर के तो इधर प्लस में था, इधर ये भी माइनस में हो जाएगा। इसके बाद अब इधर देख लेते हैं। अब देखिए ये दोनों संख्या एक्स वाले एक में दोनों माइनस है तो हम लोग जोड़ सकते हैं माइनस लगा के। तिरसठ और पचपन को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ अट्ठारह। एक्स है तो एक्स लिखेंगे और बराबर इधर देखिए ये दोनों संख्या माइनस में है, अचर है तो इसको भी जोड़ सकते हैं माइनस लगा के। तो जब 220 और 2730 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 2950 माइनस में ही। अब हमने बताया था जब एक एक संख्या एक एक पद ही हो जाए दोनों तरफ, दोनों माइनस में है तो माइनस से माइनस काट सकते हैं। यहां से देखिए अब x equal लिखेंगे क्या, हमने बताया था अचर को पूरा उधर भेजते हैं, लास्ट में जो ये चर के साथ होगा उसको भी तो इधर गुणा करना है, इधर भेजेंगे तो भाग करेगा 118 इसमें। अब भाग कर लेते हैं 118 से जब 2950 में भाग करेंगे तो हो जाएगा 25, यही आंसर हो जाएगा। अब उत्तर की जांच भी करना है तो क्या करेंगे, जो क्वेश्चन दिया है इसमें जो चर है उसके जगह पर हम 25 को रखेंगे और दोनों साइड बराबर आएगा तो हमारा उत्तर सही होगा। तो यहाँ लिखते हैं उत्तर की जांच। अब उत्तर की जांच में एक बार क्वेश्चन लिखना है। तो देखिए ये क्वेश्चन हमने लिख दिया है, x के जगह पर हमारा 25 आया तो 25 25 रखते जाएंगे। तो जब रखेंगे x के जगह पर 25 तो 25 प्लस तीन बटे सात लिखेंगे, फिर माइनस यहाँ देखिए दो और x में गुणा है तो दो गुणे x के जगह पर 25 और माइनस पाँच बटे तीन लिखेंगे, फिर बराबर यहाँ भी देखिए थ्री इंटू एक्स के जगह पर 25 और माइनस पाँच है और बटे पाँच और यहाँ भी माइनस पच्चीस लिख लेंगे। अब देखिए सॉल्व करते हैं तो 25 और 3 दोनों प्लस में जोड़ लेंगे तो 28 हो जाएगा, 28 बटे सात माइनस यहाँ देखिए 25 में दो का जब गुणा करेंगे तो 50 और 50 में से 5 घटाएंगे तो पैंतालीस बटे तीन बराबर, इधर देखिए 25 का तीन में गुणा करेंगे तो पचहत्तर, पचहत्तर में से पाँच घटाएंगे तो सत्तर, सत्तर बटे पाँच और माइनस पच्चीस। देखिए यहाँ कटने वाला है, सात से अट्ठाईस को चार बार में काट सकते हैं, तीन से पैंतालीस को पंद्रह बार में, पाँच से सत्तर को चौदह बार में। तो अब देखिए संख्या क्या हो गया है, यहाँ सात से अट्ठाईस को हमने काट लिया चार बार में, माइनस तीन से पैंतालीस को पंद्रह बार में और बराबर इधर पाँच से सत्तर को चौदह बार में और माइनस पच्चीस। जोड़ घटा लेते हैं यहाँ से तो पंद्रह में से चार को घटाएंगे। देखिए जब एक संख्या प्लस और एक माइनस में है तो ध्यान रखते हैं, एक प्लस एक माइनस में होगा तो घटाएंगे। चिन्ह कौन सा लगाएंगे घटाने में, जो संख्या बड़ा होगा उसी का चिन्ह लगाएंगे। तो चार पंद्रह में देखिए पंद्रह बड़ा होता है, इसका चिन्ह माइनस है तो माइनस लगाएंगे, पंद्रह में से चार घटाएंगे ग्यारह और बराबर इधर देखिए पच्चीस में से चौदह घटाएंगे, पच्चीस बड़ा है होता है चौदह से तो उसका चिन्ह माइनस लगाएंगे, पच्चीस में से जब चौदह घटाएंगे तो ग्यारह। देखिए दोनों तरफ माइनस ग्यारह आया तो इसलिए हमारा आंसर सही है। यहाँ लिखेंगे left hand side equal right hand side. जब भी दोनों साइड बराबर आएगा तो समझ जाएंगे हमारा आंसर सही है। तो अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिया हुआ है three y minus two upon seven minus five y minus eight upon four equal one upon fourteen. तो इसको भी उसी तरह सॉल्व करेंगे। पहले हम लोग लॉसा लेंगे तो सात और चार का लॉसा अट्ठाईस हो जाएगा। अब देखिए सात से अट्ठाईस में भाग करेंगे, चार बार में कट जाएगा। जो चार आएगा उसी चार का गुणा करना है थ्री वाई माइनस टू में। यहाँ माइनस है तो माइनस लिखेंगे। चार से अट्ठाईस में भाग करेंगे तो सात बार में कट जाएगा, जो सात आएगा उसका इस ऊपर वाले में गुणा करना है पांच वाई माइनस आठ में, और यहाँ लगाएंगे बराबर और एक बटे चौदह है, इधर कोई लॉसा लेने वाला नहीं है संख्या तो नहीं लेंगे। अब देखिए अब यहाँ हमको गुणा कर लेना है। गुणा करना हमने चैप्टर एट में बताया हुआ है। चार का इस दोनों में गुणा होता है तो चार का इसमें गुणा होगा तो बारह वाई होगा और चार का इसमें गुणा होगा तो माइनस आठ, और यहाँ देखिए सात का इसमें गुणा होगा तो पैंतीस वाई, और यहाँ माइनस माइनस का भी गुणा होगा तो प्लस सात का आठ में गुणा होगा तो छप्पन। ये सब हमने बता दिया हुआ है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर हमने फास्ट गुणा किया क्योंकि चैप्टर एट में हमने बताया हुआ है। और बटे अट्ठाईस लिखेंगे और बराबर एक बटे चौदह। अब देखिए नीचे वाला काट भी सकते हैं या तो थोड़ा सा रुक के काट लेंगे। यहाँ देखिए जोड़ने घटाने वाला होगा तो जोड़ घटा के थोड़ा सा छोटा कर लेंगे। बारह वाई और पैंतीस वाई, देखिए पैंतीस वाई में से बारह वाई घटा सकते हैं, एक प्लस एक माइनस में होता है तो घटाते हैं। चिन्ह बड़े वाले का लगाएंगे तो बारह पैंतीस में चिन्ह इसका लगाएंगे माइनस, और पैंतीस में से बारह को घटाएंगे हो जाएगा तेईस, और वाई है तो वाई। अब देखिए इस दोनों को एक साथ अचर वाले को लेंगे तो प्लस माइनस है तो घटाएंगे, यहाँ चिन्ह बड़े वाले का लगाएंगे तो प्लस लगाएंगे, छप्पन में से आठ घटा लेंगे तो हो जाएगा अड़तालीस, और नीचे बटे में दिया हुआ है अट्ठाईस और बराबर यहाँ एक बटे चौदह। अब देखिए हमने कहा था ये नीचे वाले संख्या अगर पूरा कटने वाले होंगे तो पूरा काट लेंगे, नहीं तो इस चौदह से इस अट्ठाईस को काट लेंगे दो बार में। देखिए चौदह दूना अट्ठाईस होता है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ हो गया माइनस तेईस वाई और प्लस अड़तालीस और बटे ये नीचे दो बार में कट गया है, दो बार में, तो यहाँ नीचे दो लिख लेंगे और बराबर इधर देखिए चौदह कट गया है, केवल एक बचा है और इसके नीचे एक लिख सकते हैं। अब देखिए इस नीचे वाले संख्या का हमने बताया इधर ऊपर में गुणा होता है, इस नीचे का इस ऊपर में, तो वही कर लेते हैं। तो इस एक का जब इधर गुणा होगा तो एक गुणे माइनस तेईस वाई और प्लस अड़तालीस, इस नीचे का उस ऊपर तो दो गुणे एक। अब गुणा हम लोग कर लेते हैं, यहाँ लिखेंगे इसके बाद से, तो एक का देखिए इसमें जब गुणा होगा तो माइनस तेईस वाई और प्लस अड़तालीस ही रहेगा और बराबर हो जाएगा दो का एक में जब गुणा करेंगे तो दो ही होगा यहाँ, दो का एक में। अब देखिए हमने बताया था अचर को एक तरफ करते हैं, चर को बाएं तरफ, तो चर यहाँ माइनस तेईस वाई अभी इसको ऐसे लिखेंगे चर के साथ जो है, पहले हम लोग इसको पक्षांतर करेंगे, प्लस अड़तालीस बराबर के इधर आएगा तो माइनस अड़तालीस, यहाँ है माइनस तेईस वाई इक्वल अड़तालीस में से दो घटाएंगे तो माइनस में होगा छियालीस, दोनों तरफ माइनस है काट लेंगे। वाई का मान निकालना, इस तेईस को भी पक्षांतर करेंगे उधर तो छियालीस बटे तेईस होगा, क्योंकि इधर गुणा कर रहा है इधर भाग करेगा। तेईस से छियालीस को काट देंगे दो बार में तो y equal हो जाएगा दो, यही हमारा आंसर होगा। तेईस दूना छियालीस कट जाएगा पूरा। अब हमको उत्तर की जांच करना है तो क्या करेंगे, इसी उत्तर में ये मान रखेंगे y के जगह पर, अगर दोनों साइड बराबर आएगा तो हमारा उत्तर सही है। तो यहाँ लिखेंगे उत्तर की जांच, क्वेश्चन को एक बार लिखते हैं। तो देखिए हमको y के जगह पर रखना है तो y के जगह पर दो आया हमारा आंसर, तो दो रखेंगे तो तीन गुणे y के जगह पर दो और माइनस दो बटे सात, फिर माइनस पाँच गुणे y के जगह पर हमको रखना है दो और माइनस आठ बटे चार और बराबर है एक बटे चौदह।
तीन का देखिए दो में गुणा करेंगे, तीन दूना छह और छह में से दो को हम लोग जब घटा लेंगे तो चार बटे सात माइनस यहाँ देखिए पाँच दूना दस दस में से आठ को घटाएँगे तो दो और बटे चार और बराबर एक बटे चौदह। अब आप लोग जानते हैं यहाँ लॉसा लेके सॉल्व कर लेते हैं। सात और चार का लॉसा होगा अट्ठाईस, सात से अट्ठाईस में भाग करेंगे तो चार बार में होगा, चार का चार में गुणा कर लेंगे तो सोलह माइनस चार से अट्ठाईस में भाग करेंगे सात बार में जाएगा, सात का दो में गुणा करेंगे चौदह और इधर है एक बटे चौदह। अब देखिए हम लोग यहाँ लिख लेते हैं, यहाँ पर तो देखिए सोलह में से जब चौदह को घटाएँगे तो दो और बटे यहाँ हो जाएगा अट्ठाईस बराबर एक बटे चौदह है यहाँ। अब देखिए दो एक कम दो और दो से चौदह बार में ये कट जाएगा, तो इधर भी एक बटे चौदह आ गया और इधर भी एक बटे चौदह है। तो देखिए हमारा दोनों साइड बराबर आ गया, इसलिए हमारा आंसर सही है। यहाँ के बाद से लिख लेते हैं, ऐसे लिख लेंगे left hand side equal right hand side. यहाँ से आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ से हमने इसको लिखा हुआ है तब फिर उसको, तो इस तरह से देखिए ये थर्ड क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। इसमें आप लोगों को ये ब्रैकेट में लिखना, गुणा में लिखना, यही दिक्कत होगा। तो चैप्टर आठ आप लोग जब पढ़ लेंगे, वीडियो हमारा देख लेंगे, हमने पढ़ा दिया हुआ है, तो उससे आप लोगों को इजी हो जाएगा। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हम लोग थर्ड का लास्ट क्वेश्चन, इस थर्ड वाले का क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। इसमें दिया है x plus three upon two minus three x plus one upon four equal two into x minus two upon three minus two. देखिए इस क्वेश्चन में कोई कुछ नहीं है, ये जितना भी चैप्टर सिक्स ये पढ़ रहा है इसमें केवल गुणा का खेल है। गुणा आप लोग चैप्टर एट को देखेंगे तभी समझ पाएँगे, तो चैप्टर एट आप लोग जरूर पढ़ लीजिए, हमने पढ़ा दिया हुआ है, वीडियो देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ से भी हम लोग सबसे पहले लॉसा लेक सॉल्व करेंगे। दो और चार का लॉसा चार होगा, दो से चार में भाग करेंगे तो दो बार में कट जाएगा और जो दो आएगा उसी का इस ऊपर वाले में गुणा होगा, ऊपर का x plus तीन है। अब ये ब्रैकेट हमने क्यों लिखा है, इसको हमने चैप्टर एट में बताया हुआ है। फिर माइनस चार से चार में भाग करेंगे, एक बार में कटेगा और जो एक आएगा इसका इस ऊपर वाले में गुणा होगा। यहाँ बराबर लिखते हैं, यहाँ भी लॉसा ले लेंगे, नीचे तीन है, इसके नीचे एक होता है तो तीन और एक का लॉसा तीन ही होगा।
तीन से तीन में भाग करेंगे, एक बार में कट जाएगा, जो एक आएगा उसका इस ऊपर वाले संख्या में गुणा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ एक है और ऐसे लिखा हुआ है तो गुणे यहाँ लगा के और दो और ये x minus two लिखते हैं, जैसे है वैसे लिख लेंगे। ऊपर का हमने ये लिखा और तीन से तीन में भाग करेंगे, एक आया तो एक हमने लिखा। यहाँ माइनस हमने कहा था एक ही संख्या होगा तो दो का तीन में गुणा कर लेंगे, छह होगा। अब देखते हैं यहाँ गुणा करना है, दो का x में जब गुणा करेंगे तो दो एक्स प्लस यहाँ से दो का तीन में गुणा करेंगे छह, और यहाँ से देखिए माइनस एक का तीन एक्स में गुणा करेंगे तीन एक्स और माइनस प्लस एक का गुणा करेंगे तो माइनस एक और बट्टे में चार बराबर इधर एक का दो में गुणा करेंगे दो ही होगा, दो का एक्स में गुणा करेंगे दो एक्स और दो का माइनस दो में गुणा करेंगे तो चार और यहाँ माइनस छह है बटे तीन। थोड़ा सा यहाँ से जोड़ने घटाना वाला होगा तो जोड़ घटा लेंगे। दो एक्स तीन एक्स तो तीन एक्स में से देखिए दो एक्स एक प्लस एक माइनस में होता है तो घटाते हैं, चिन्ह बड़े वाले का लगाएँगे तो माइनस लगा के तीन एक्स में दो एक्स घटाएँगे तो एक एक्स होगा, एक हम लोग नहीं लिखते हैं, और छह में से एक घटाएँगे तो पांच होगा प्लस में और नीचे चार बराबर। ये सब जोड़ना घटाना गुणा हमने चैप्टर आठ में पढ़ा दिया हुआ है। फिर देखिए यहाँ दो एक्स और दोनों माइनस में है तो माइनस लगा के जोड़ लेंगे, माइनस दस और बटे तीन। अब देखिए यहाँ नीचे वाला कटने वाला नहीं है तो इसका इस वाले ऊपर में, इसका इस वाले ऊपर में गुणा करके लिखेंगे। पहले यही लिखा जाता है, देखिए पहले इस ऊपर वाला तो इसका गुणा इसमें होगा तो तीन गुणे ये माइनस एक्स और प्लस पाँच और बराबर इस चार का उधर गुणा होगा तो चार गुणे दो एक्स माइनस दस ब्रैकेट में क्यों लिखेंगे, ये भी हमने चैप्टर आठ में बताया हुआ पूरा डिटेल में। अब गुणा कर लेंगे तो यहाँ हो जाएगा माइनस तीन एक्स और प्लस पंद्रह बराबर इधर इधर जब चार का गुणा करेंगे दोनों में तो आठ एक्स और इसका इसमें गुणा करेंगे तो चालीस माइनस में। अब देखिए हमको पक्षांतर करना है, चर को एक तरफ करेंगे तो माइनस तीन एक्स है, ये प्लस आठ एक्स बराबर की इधर आएगा तो माइनस आठ एक्स और बराबर ये माइनस चालीस है, प्लस पंद्रह को बराबर की इधर लाएंगे तो माइनस पंद्रह होगा। ये दोनों माइनस में है तो हम लोग जोड़ लेते हैं, ग्यारह एक्स हो गया और बराबर इधर दोनों माइनस में है तो माइनस लगा के जोड़ेंगे पचपन हो जाएगा, दोनों माइनस काट लेंगे। अब देखिए x equal हमको लिखना है, इसको भी उधर भेजना है चर को, तो पचपन बटे में ग्यारह होगा। क्यों? क्योंकि ग्यारह इधर गुणा कर रहा है तो इधर भाग करेगा। आप इसको काट लेंगे। यहां आप लिखते हैं तो देखिए x इक्वल हो जाएगा पचपन में जब हम लोग ग्यारह से भाग देंगे तो पांच बार में कट जाएगा, तो x इक्वल हो जाएगा पांच, यही आंसर हो जाएगा। अब देखिए उत्तर की जांच करना, हम लोग जो आंसर हमारा आया उसको क्वेश्चन में रखेंगे, दोनों साइड बराबर होगा तो हमारा आंसर सही होगा। तो एक बार हम लोग क्वेश्चन को लिखेंगे। तो देखिए x के जगह पर हमको रखना है जो हमारा आंसर आया है पाँच, तो x के जगह पर पाँच प्लस यहाँ तीन बटे दो, फिर माइनस तीन गुणे x के जगह पर पाँच प्लस एक और बटे चार, इधर भी रखेंगे दो गुणे x के जगह पर पाँच माइनस दो और बटे तीन और यहाँ माइनस दो। सॉल्व करते हैं, पाँच और तीन जोड़ेंगे तो आठ बटे दो माइनस पाँच का तीन में गुणा पंद्रह, पंद्रह में एक जोड़ लेंगे तो सोलह बटे चार और बराबर यहाँ देखिए ये दो है, दो गुणे पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन और बटे तीन माइनस दो। आठ में देखिए दो से भाग हम लोग कर सकते हैं, चार बार में कट जाएगा और चार से सोलह चार बार में कट जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे क्या, चार माइनस चार बराबर, यहाँ देखिए तीन से तीन कट गया, दो माइनस दो, तो चार में से चार घटाएंगे जीरो और दो में से दो घटाएंगे जीरो। देखिए दोनों साइड हमारा बराबर आ रहा है, इधर भी जीरो इधर भी जीरो, तो हम लोग लिखेंगे left hand side equal right hand side, तो हमारा आंसर सही है, दोनों तरफ बराबर आ गया। तो, तो ये क्वेश्चन थ्री का चारों क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हुआ। अब बाकी बचे हुए क्वेश्चन आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे और चैप्टर एट आप लोग जाके जरूर वीडियो देख के पढ़ लीजिए, तभी ये सारी बातें समझ में आएंगी। तो आज के लिए बस इतना ही।